आज के वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ बृहस्पतिवार के कुछ टोटके और उपाय। आइए वीडियो प्रारंभ करते हैं। मैं हूँ डॉक्टर उमाश्री, आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप प्रसन्नता से होंगे। परमात्मा आप पर कृपा बनाए रखे। मित्रों, देवगुरु बृहस्पति का कुंडली में अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, भले ही वो कारक हो या अकारक, क्योंकि बृहस्पति के बिना ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो मनुष्य को नहीं मिल पाती हैं। जिनकी कुंडली में बृहस्पति अस्त हो, जिनकी कुंडली में बृहस्पति नीच हो, मतलब मकर राशि में स्थित हो, तो उन मनुष्यों को बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वो बहुत धोखा भी खाते हैं, उनके घर में धन का अपव्यय भी होता है और उनको अपयश भी बहुत ज़्यादा मिलता है। तो आइए बृहस्पति के कुछ ऐसे टोटके और उपाय बता रही हूँ जिससे कि न केवल आपके सारे मनोरथ सिद्ध होंगे बल्कि आपके जीवन की परेशानियाँ भी कम होंगी। विवाह संबंधी अगर दिक्कत है तो 101 लड्डू बेसन के घर पे ही अपने हाथों से बनाएं। इसको मंदिर में चढ़ाने का विधान है, लेकिन आप अभी ये गरीबों में वितरित करें बृहस्पतिवार को बना के, तो आपके विवाह संबंधी जो बाधा है वो दूर होती है। यदि आपको अपयश मिलता है, कहीं कीर्ति नहीं मिलती है, तो स्नान के पानी में हल्दी डालकर स्नान कीजिए और डेली केसर और हल्दी का तिलक अपनी नाभि, जुबान और गले में लगाएं। आप हल्दी का तिलक भी लगा सकते हैं। तो ऐसा करने से आपके जो अपयश मिलता है या आपको अपमानित होना पड़ता है, उससे आपको छुटकारा मिलेगा। बृहस्पतिवार के दिन पीली गाय की सेवा करने से, पीली गाय को भीगी हुई चने की दाल और गुड़ खिलाने से धन संबंधी कष्ट मिटते हैं। यदि दाम्पत्य जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है तो किसी ब्राह्मण देवता को थोड़ा सा स्वर्ण का दान करें तो आपकी ये समस्या मिट सकती है। वो युवतियाँ जिनको कि पति ने पीहर में छोड़ रखा है, बहुत से मुझे कमेंट में भेजती हैं बहनें जिनको पति ने पीहर छोड़ रखा है और बुलाते नहीं हैं उनको, कई तो तलाक देने पर आमादा हैं, तो ऐसी स्त्रियाँ बृहस्पतिवार का व्रत करें और उस दिन नमक बिल्कुल ना खाएं, हल्दी की माला से बृहस्पति देव के मंत्रों का जाप करें और भोजन आप देरी से खाएं, मतलब पूरे दिन आपको कुछ नहीं खाना है, ये चीज़ आपका ध्यान रखें। आप फ्रूट्स हैं और जूस वगैरह ले सकते हैं, लेकिन पूरे दिन श्रद्धापूर्वक आप ये व्रत कीजिए और पूरे दिन भगवान बृहस्पति के साथ साथ अपने पति के भी नाम का जप कीजिए, तो आपकी ये समस्या दूर हो सकती है और पति आपसे तलाक भी नहीं लेंगे बल्कि आपको आपके घर में लेने भी आएंगे पीहर। लेकिन आपके मन में पति के लिए नेगेटिव थॉट आपको पूरी तरह से मिटाना पड़ेगा और पति के नाम का वैसे ही स्मरण करें जैसे कि किसी भगवान का करते हैं। तो ये बहुत बड़ा टोटका आज मैंने आपको बताया है, करके देखना, ऐसा करने से आपकी समस्या दूर होगी। बार बार पति की इमेजिनेशन करके और गलत सलत सोचते हो तो अभी आपके संबंध खराब होते हैं और बिखराव आता है।